हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आप में से कई सारे लोग शायद इलेक्ट्रॉनिक का काम करते रहेगा या पढ़ाई करते रहेंगे, करेक्ट? आपको सबसे ज्यादा दिक्कत क्या होती है Practical's के दरमियान? Theory तो चलो समझ में कैसे भी ऊपर ऊपर नीचे करके आप समझ लेते हैं Theory. अभी ऑनलाइन क्लासेस चल रहे हैं उसमें भी Theory आपको मैक्सिमम कवर होता है, प्रैक्टिकल ना के बराबर होता है। चलिए स्कूल नॉर्मल अगर रेगुलर भी चलती है तो भी Practical's बहुत कम होते हैं, आपको बहुत कम मौका मिलता है कि प्रैक्टिकली हर चीज को चेक करें। तो इसी वजह से मैं आज आपके सामने जो चीज लेकर आया हूं वो है आपका खुद का पर्सनल इलेक्ट्रॉनिक लैब। अभी बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक लैब में बात करें तो तीन हिस्सों में उसको डिवाइड किया है। पहला जो है आपके पावर सप्लाईज, जिसमें पावर सप्लाईज आते हैं, Signal Generator जैसे डिवाइसेस आते हैं। दूसरा आता है circuits, जिसमें ब्रेड बोर्ड आता है, आप खुद की सर्किट इसमें बना सकते हो और आपके खुद के जो भी एक्सपेरिमेंट्स करना है वो सर्किट के जरिए आप कर सकते हो। तीसरा और आखिरी डिवाइस आता है वो है आउटपुट डिवाइसेस, जिसमें सीआरओ यानी कि कैथोड Oscilloscope आता है, Voltmeter आता है, रजिस्टर मीटर आता है, Logic Analyzer आता है। तो दोस्तों आज जो मैं बात करने वाला हूं वो है ये, यही आपका पर्सनल इलेक्ट्रॉनिक लैब। आपने जो इतने सारे कंपोनेंट देखे, आपने देखे कि ये लैब में इतने बड़े-बड़े कंपोनेंट रहते हैं, तो ये छोटा सा कंपोनेंट कैसे काम कर पाएगा। हालांकि इसकी ताकत और एक है, इसके पीछे और एक डिवाइस लगा हुआ है जो कि है आर्डिनो का। आर्डिनो का अगर ऑनलाइन कोर्स करना है तो ऑलरेडी हमारे ऑनलाइन कोर्सेस में है आर्डिनो के बारे में, और उसके ऊपर ये डिवाइस लग जाता है। और ये डिवाइस बहुत ही कारीगर है, लगभग 70% आपका इलेक्ट्रॉनिक लैब का काम आप घर पे बैठे-बैठे कर सकते हो। मैं इसको प्रैक्टिकली जरूर दिखाऊंगा। अगर आपको परचेस करना है ना तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और खास अपने सब्सक्राइबर्स के लिए नीचे कोड लिखा गया है। वो कोड को अगर आप ये परचेस करते समय डालोगे तो आपको डिस्काउंट भी मिलेगा। जैसे कि मान लो ये 3000 का है, हालांकि 3000 का नहीं, उससे सस्ता ही है, और आपने ये कोड का इस्तेमाल किया तो लगभग 500 रुपया और कम हो जाएगा आपका। तो ये मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए स्पेशल मेरे तरफ से एक गिफ्ट है। अभी आप बोलेंगे सर ये तो आपने ठीक है बता दिया, लेकिन हमारे पास इतनी बड़ी-बड़ी स्क्रीन कहां पर है सीआरओ या ऐसे कोई प्रोडक्ट को चलाने के लिए। आपके पास Android मोबाइल तो है, बस Android मोबाइल और ये सर्किट की आपको जरूरत पड़ेगी। इससे ही आप Android मोबाइल को ज्वाइन कर पाओगे और एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है Android मोबाइल में, जिसके जरिए आपका मोबाइल एक प्रकार का CRO, signal generator, volt meter, resistor meter एक ही साथ में बन जाएगा। मैं आपको बताता हूँ, काफी सिंपल है और बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, इसको प्रैक्टिकली देख लेते हैं कि हमारे मोबाइल के साथ में कैसे कनेक्ट करते हैं और इसका इस्तेमाल कैसे किया जाए। तो चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों यही है हमारा PRAYOGeek UNO का योर पर्सनल इलेक्ट्रॉनिक लैब। अभी इसके अंदर देख लेते हैं क्या-क्या चीज़ें मुझे दी गई है। तो यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स दिए गए हैं, जैसे मैं सेंसर्स वगैरह है, मैं आपको बता दूं। यहाँ पे कुछ रजिस्टर्स है, डायोड्स है, काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट है, सेंसर है, रिले मॉड्यूल है, साथ ही साथ बैटरी भी दिया गया है जैसे कि आप नज़र आ रहा है आपको। साथ ही साथ यहाँ पे देखोगे तो ये अपना इलेक्ट्रॉनिक लैब का मॉड्यूल है, एक आर्डिनो का कार्ड है जहाँ पे हम लोग ये मॉड्यूल को कनेक्ट करने वाले हैं। Arduino UNO का कार्ड आपको नज़र आ रहा है। साथ ही साथ कुछ जंपर केबल्स है, जंपर वायर का प्रयोग करेंगे क्योंकि हमें एक्सपेरिमेंट करने के लिए या लैब के टेस्टिंग करने के लिए ये वायर्स का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे कुछ यूएसबी केबल लगाया गया है क्योंकि इसको पावर जो हम लोग देंगे वो हमारे यूएसबी सप्लाई के ज़रिए देना पड़ता है। और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ दो कनेक्टर्स ओटीजी केबल्स आपको दिखाई दे रहे हैं कि ओटीजी केबल्स है। जैसे कि यहाँ पे आपको ये जो अपना नॉर्मल सैमसंग वाला जो पॉइंट आता है वो उसका है, और ये जो सी टाइप जो आता है यूएसबी कनेक्टर उसका आपको नज़र आ रहा है। आजकल सी टाइप ज़्यादा चलते हैं मोबाइल्स में, इसलिए दोनों टाइप के कनेक्टर्स इसमें दिए गए। साथ ही साथ एक आपको नज़र आ रहा है ये कुछ ऑडियो जैक जैसा आपको नज़र आ रहा है, क्योंकि हम लोग जब भी Signal Generator का प्रयोग करते हैं तो इसकी ज़रूरत हमें पड़ती है सीआरओ या Signal Generator करने के लिए। और साथ ही साथ एक, क्योंकि मैंने जैसे बताया कि Electronics में तीन चीज़ें हो गई, पावर सप्लाई के बारे में बताया, फिर सीआरओ आउटपुट्स के बारे में बताया, और ये सर्किट डिजाइनिंग बेसिकली इस ब्रेड बोर्ड पे हम लोग करेंगे। तो चले प्रैक्टिकली देख लेते हैं इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है।
तो ये प्रैक्टिकली देखने के लिए उन्होंने एक आर्डिनो एक Android मोबाइल लिया है, एक आर्डिनो का बोर्ड लिया है और हमारा जो मेन कार्ड है उसको लिया हुआ है। अभी आप आर्डिनो और मेन कार्ड को इस तरीके से आप ज्वाइन कर सकते हो। आप देख सकते हैं मैंने नीचे पिन से आसानी से वो अवेलेबल है और आराम से जॉइंट हो जाती है। फिर हमारा जो ओटीजी केबल है और यूएसबी केबल है, यूएसबी को हम लोग आर्डिनो के साथ में ज्वाइन करते हैं, ओटीजी को हम लोग मोबाइल के साथ में ज्वाइन करते हैं। मोबाइल के अंदर एक PRAYOGeek UNO नाम का एक ऐप है जो आपको मोबाइल से डाउनलोड करना रहता है। ऐप डाउनलोड करने पर आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। सबसे पहले उसको अपडेट करना पड़ता है। आप देख सकते हैं कि मैंने अपडेट किया है यहाँ पे। अपडेट करने के बाद उसको चलाने के लिए ये वाला ऑप्शन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा सॉफ्टवेयर है वो चालू हो चुका है। अभी हम लोग इसको इस्तेमाल करके देखते हैं। सबसे पहले सॉफ्टवेयर में तो ये बुक का जो आपको निशान दिख रहा है उस पर क्लिक करने पर इसकी पूरी जानकारी आपको यहाँ पे मिल जाएगी। जैसे कि सबसे पहला जो ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे हमारा जो PRAYOGeek UNO का जो बोर्ड है उसके पिन के जो डिटेल्स है वो यहाँ पे लिखे जाते हैं, जहाँ पे आपको मालूम पड़ेगा कि आपको किस तरह से सबका कनेक्शंस करना है सर्किट के साथ में, पिन्स पे कैसे आपको सीआरओ के जैसे एडजस्टमेंट करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स भी दिए हुए हैं, आप आराम से देख सकते हैं उसको। अभी चलिए हम लोग प्रोजेक्ट डेवलप करके देखते हैं। सबसे पहले हाफ वेव रेक्टिफायर करके देखेंगे। तो हाफ वेव में साइन वेव को हम लोग कन्वर्ट करते हैं, जिसके अंदर डायोड और रजिस्टर की मदद से जो आउटपुट निकलेगा वो हाफ वेव निकलेगा। आपको जैसे ये साइन वेव हो और ये हाफ वेव आपको नज़र आ रहा है। तो चलिए सबसे पहले आपको जो बोर्ड दिख रहा है उसमें आप देख रहे हैं ब्रेड बोर्ड पे मैंने कनेक्शन कर लिया और आउटपुट आपको दिखाई दे रहा है कि साइन वेव का किस तरीके से हाफ वेव में कन्वर्ट हो रहा है। आप चाहे तो उसको मिक्स भी कर सकते हैं, सेपरेट भी कर सकते हो, इस तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसी प्रकार से लो पास फिल्टर है जिसमें साइन वेव को हम लोग लो पास फिल्टर की मदद से छोटा कर देते हैं, जिसमें रजिस्टर और कैपेसिटर का प्रयोग होता है। आप देख सकते हैं ये इनपुट है और सामने आपको आउटपुट दिखाई दे रहा है। ब्रेड बोर्ड पे इसी तरीके से आपको देखो यहाँ पे मैंने ऑडियो जैक पे कनेक्शन कर दिया है और इसके साथ में मैं इसको कनेक्शन करूँगा तो आउटपुट अभी आप मैं कनेक्शन करने के बाद आपको आउटपुट नजर आएगा। देखिए कनेक्शन कर लिया है। आउटपुट अगर चेक करेंगे सीआरओ पे तो आपको दिख रहा है यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्टमेंट है कि आपको किस टाइप का वेव सेटिंग्स चाहिए। तो आप देख सकते हैं आउटपुट जो है हमें हमारे मोबाइल में, Android मोबाइल में इस तरीके से दिख रहे हैं। तो ये हमारा लो पास फिल्टर है।
इसी प्रकार से और एक अगर मैं बात करूँ तो ये एंड गेट आईसी के ऊपर है। ये हमारी 7408 वाली एंड गेट आईसी है, जिसमें zero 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 one is equal to zero इस तरीके से जो आउटपुट निकलता है वो भी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो analogue sorry AND gate IC को सबसे पहले मैं कनेक्ट कर लेता हूँ। ये जो कनेक्टर्स है उसके साथ में पिंस के साथ में अटैच करने के बाद अगर मैं इसका चेक करूँ तो आपको देखिए आउटपुट आपको दिखाई दे रहा है। तो ये एंड गेट का जो है आउटपुट इस तरीके से आपको नजर आ रहा है, ये स्क्वायर वेव है, करेक्ट। तो इस तरीके से जो मैंने आपको एक्सपेरिमेंट दिया, अभी डिजिटल आउटपुट पे देखेंगे तो ये ओपैम का आउटपुट है। आप देख सकते हैं ये ओपैम्प आईसी है, जिसका साइन वेव को हम लोग स्क्वायर वेव में कन्वर्ट कर रहे हैं। ये दोनों जो इंडिकेशंस आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं, दोनों आउटपुट्स आपको नजर आ रहे हैं, sine wave plus square wave, correct. इसके अलावा वो और एक हम लोग देख सकते हैं, यहाँ लोग देखें तो स्मिथ ट्रिगर का ये यहाँ पे आपको सेक्शन दिखाई दे रहा है, जिसमें एक आईसी लगी हुई है जो कि स्मिथ ट्रिगर के नाम से हम लोग पहचानते हैं। इसका भी अगर आउटपुट आप चेक करोगे तो साइन वेव और स्क्वायर वेव का मिक्सचर था। यहाँ पे इन्वर्टर एम्पलीफायर है, इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, जो कि स्मॉल साइन वेव को बिग साइन वेव में कन्वर्ट करके एम्पलीफाई करके हमें आउटपुट दिखाई दे रहा है। हम लोग दोनों का कंपेरिजन भी कर सकते हैं, आप जैसे यहाँ पे देख सकते हैं। और इसी प्रकार से काफ़ी सारे प्रोजेक्ट है। एक लास्ट प्रोजेक्ट में बता दूं आपको, P W M with triple five timer I C के जरिए भी हम लोग देख सकते हैं। तो ट्रिपल फाइव I सी के जरिए यहाँ पे आपको दिखा रहा है पोटेंशियोमीटर लगा हुआ है। इसके जो पी डब्ल्यू एम के सिग्नल्स है उसको भी हम लोग कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे आप, आपको जैसे हमारे Android मोबाइल में नज़र आ रहा है। तो basically C R O function generator सबका काम ये ऐप हमारा कर लेता है और ये खास करके हमारा जो PRAYOGeek UNO का कार्ड है वो कर लेता है। तो काफ़ी बढ़िया है, आप दोस्तों इसका इस्तेमाल करके देखो, ज़रूर मज़ा आएगा और आपके 70% जो प्रोजेक्ट के काम है वो आप इसके ज़रिए आसानी से कर पाओगे। ये तो मैंने बहुत ही छोटे एग्जाम्पल दिए, इसमें और कई सारे हज़ारों आप इसमें एक्सपेरिमेंट खुद कर सकते हैं, जो आपको कॉलेज में सिखाया जाता है उससे कई गुना ज़्यादा। तो दोस्तों ये वीडियो के नीचे जो लिंक है वहाँ से आप उसको परचेज भी कर सकते हैं। मैंने लिंक को क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि तीन अलग अलग प्रकार से जो हमारे PRAYOGeek UNO के बोर्ड अवेलेबल है। आप यहाँ पे खाली PRAYOGeek UNO का बोर्ड भी खाली खरीद सकते हो, या उसके साथ में छोटे-छोटे कंपोनेंट्स के साथ में खरीदना है तो भी आप खरीद सकते हो, या पूरा सेट आपको खरीदना है जो कि मैंने अभी आपको वीडियो में बताया वो भी आप खरीद सकते हो, वो भी केवल सत्ताईस सौ रुपये में। खाली जो कार्ड है वो आपको पंद्रह सौ रुपये में मिल जाएगा। इसके अलावा आप हमारा जो कोड डालेंगे तो और भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा इसके अंदर। तो आई होप कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया रहेगा। दोस्तों अगर ऑनलाइन कोर्सेज करना है तो हमारे पास काफ़ी सारे ऑनलाइन कोर्सेज अवेलेबल है, जैसे कि Arduino, Raspberry Pi, laptop repairing, mobile repairing, electronic, electrical जैसे कई सारे अनगिनत कोर्सेज हम लोग ने चालू कर दिए। ये सब कोर्सेज करने के लिए केवल मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है, PlusPointTraining, जो कि गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। यदि आप लैपटॉप या कंप्यूटर से सीखना चाहते हो तो W W W dot PlusPointOnline dot com ये वेबसाइट में विजिट करके आप आसानी से ऑनलाइन कोर्सेज सीख सकते हो। अधिक जानकारी के लिए जो मेरा व्हाट्सअप नंबर है इस पर केवल मुझे हाई का मैसेज डाल दीजिए, तो पूरी जानकारी आपको व्हाट्सअप के माध्यम से भिजवा दूंगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.